इकाई एक यातायात चित्रपाट विद्यार्थी मित्रों आपने बगीचे को देखा होगा आज हम फिर से बगीचे की सेर करने के लिए जाएंगे अरे आप मुझे भेच जानते हैं कि नहीं? मैं गोरेया हूँ आप मुझे चकली के नाम से पैचानते हैं लेकिन अब मुझे गोरेया का कर बुलाना चलो तो हम इस बगीचे में कौन-कौन से फूल है और फूल नहीं है यहां देखते हैं अरे अरे देखो देखो यहां बाग तो फूलों से बरा पड़ा है लगता है वसंदर तू इस बाग में आबसी है देखो दोस्तो इस फूल को तो आप पैचानते ही हो ना यहां है गुलाब गुलाब कितना सुन्दर है आपको पसंद है ना इस पौदे पर कांटों के बीच देखो तो कितने गुलाब के लिए है गुलाब के पास ही छोटे छोटे सदाफुली को देखिए सदाफुली हर रुतू में खिलते है इसलिए गुजरात में तो इसे लोग बार मासी कहते है वे गुलाबी सफेद रंग में होते है दोस्तों सदाफुली के पास ही उसे खेलते और बाचित करते हो ऐसे सूर्य मुखी को देखो सूर्य मुखी के फूल सूर्योदै से सूर्यास्त तक सूरज के सामने रहकर जुकते ही रहते है आपके घर के आंगन में सूर्य मुखी जरूर होगाना यहां देखो सूर्य मुखी से ही जैसे रंग छीन के अपना रंग बनाया ना हो यहां है गेंदा गेंदा अधिकतर मौनसुन के रुतु में होते है इस बगीचे में चमपा का पेड देखो चमपा का पेड इतना बड़ा है जैसे फूलों का वो राजा ना हो देखो देखो पेड पर कितने चमपा के फूल लगे हुए है इसके पास ही गुड़हल का पौदा है कितने सुन्दर के लिए है दोस्तो इस बगीचे में एक और कोने में मेरा दोस्त बेला का पौदा है मैं आपको बेला के छोटे छोटे फूल दिखाती हूँ देखो यहां है बेला अरे इसके खुशबूतों लीजिए दोस्तो इस बगीचे में अभी और भी फूलों के पौदे लगाने बाकी है आप बताईए कौन-कौन से फूल इस चित्र में नहीं है एक काम कीजिए आप अपनी वर्क बुक में इसके यादे कीजिए और मैं अपने घर जाकर आती हूँ कैसे हो विद्यार्थी मित्रों? मेरे साथ बगीचे की सेर कैसी लगी? अरे हाँ, मैंने तो इस बगीचे में और भी फूलों के पौदे लगाने की बात कही थी क्या आपने नए नाम डूंडे की नहीं? अच्छा, आज मैं आपको यादायाद के साधनों का परिचय कराऊंगी देखो, रास्ते पर सबसे आगे रिक्षा जा रही है उसके पीछे बश जा रही है मित्रों रिक्षा के तीन पहिये होते है ये तो आपको पता ही होगा क्या आप बश के पहिये की संख्या जानते हो? गर जाते वक्त ध्यान से गीन लेना देखो देखो, बश के बिलकुल पीछे कार आ रही है और इसके पास ही स्कूटर और साइकल जा रहे है दूर देखिए, एक ट्रक माल सामान भरके चला आ रहा है आगे तो देखिए, पट्री पर एक ट्रेन चुक चुक करके आ रही है अरे, जल्दी जल्दी देखो, उंचे आकाश में एक विमान यहां से गुजर रहा है दोस्तो, यातायात के रोड पर और हवा में उडने वाले विमान को देखते देखते अब तो हम समुद्र किनारे पहुंच गए समुद्र में क्या-क्या तेरता दिखाई दे रहा है अरे, मेरे आखे तो बहुत छोटी है आप भी देखिये देखो, एक छोटी सी नौका तेर रही है पास ही में एक जहाज तेर रहा है दोस्तो, आज मैंने आपको यातायात के कई साधनों का परिचय करवाया है अभी और भी साधन आपने देखे हूंगे चो मैं आपको नहीं दिखा पाई हूँ आप अपनी वरक्षिट में ऐसे साधनों की यादी बनाईए अगली बार मैं आपको उसे भी दिख लाऊंगी अब इस टिकट का किराया यहां दर्शाया गया है आप बताईए टिकट में कितना किराया लिखा है रेल टिकट में यहां पर इस टिकट का दिनांक दर्शाया गया है कौन सी तारिक का यहां टिकट है पढ़कर बताईए विद्यार्थी मित्रो देखिए यह बस का टिकट है बस कंडक्टर हमें बस का टिकट देता है टिकट देखिए यहां टिकट कहां से कहां तक का है आपको देख के बताना है टिकट में प्रस्थान से अंत तक का अंतर कितना यह भी दर्शाया जाता है आपको देख के बताना है बस टिकट में कितना किराया दर्शाया है यह देखिए आपको देख के बताना है रामु नाम का एक चरवाहा राम नगर नाम के गाउं में रहता था वहरोज सुभा अपनी बेड़ बकरियां लेकर गाउं के बाहर जंगल में चराने जाता था हर रोज की तरह रामु अपनी बेड़ बकरियों को लेकर जंगल में गया दोपार के वक्त वहां अकेला था जंगल समसाम हो गया था उसने बैठे बैठे सोचा आज गाम वालों का मजाक उड़ाया जाए उसने खड़े होकर चिलाना शुरू किया बागाया बागाया बचाओ बचाओ रामू के चिलाने की आवास से गाओं के लोग जंगल में आ गए उनके हाथ में हतियार थे उन्होंने रामू को पूछा कि तुछ चिला रहा था कि बागाया बागाया बाग कहां पर है रामू जोड-जोड से हसने लगा उसने कहा अरे मैं तो मजाक कर रहा था यहां तो कोई बाग-भाग नहीं आया है मैं तो सिर्फ आपको उल्लू बनाना चाहता था गाओं के लोगों ने रामू को काफी खरी-खोटी सुनाई गुस्से होकर वे वापस चले गए उसे दिन शाम का वक्व था रामू की बेड बकरियां चारा चर रही थी उसी वक्त एक भयानक बाग वहां कूट पड़ा उसने बेड बकरियों पर हमला कर दिया रामू तो घबरा गया उसने जोर से चिल्लाना शुरू किया बचाओ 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 बाग आया बाग बचाओ बचाओ रामु तो घबरा कर पेड़ पर चड़ गया गाम वालों ने उसकी चिलाने की आवास सुनी होगी लेकिन एक भी आदमी उसकी मदद के लिए नहीं आया बाग सभी भेडबकरियों को खा कर चला गया झालों झाओरग कर लाए कर लाए कि झारे से छाओरश नहीं ओढ़ियों को लिए लेकर इंवास स्वाब мощे का आदमी गालों यहा आप सुनी होगी झाड़ में होगी आचर सो अपते होगी झालों में भी गड़ी, यहा आदमी पर दो झाल झाल